दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा सैमसंग के फ़ोन में Back Button Settings कैसे करते हैं। अगर आपके सैमसंग के फ़ोन में नीचे बटन आ रहे हैं, आप इसे हटाकर साइड से बैक करना चाहते हैं तो ऐसा आप कर सकते हैं। अगर आप साइड से बैक करते हैं लेकिन आपको नीचे बटन चाहिए, back button, home button, recent button, तो साइड से बैक करने वाली सेटिंग को बंद करके यहाँ पर आप ये तीनों बटन भी लगा सकते हैं। मैं आपको सैमसंग फ़ोन की बैक बटन की सेटिंग्स सिखा दूंगा। इस वीडियो को आपको पूरा देखना है। आपको फ़ोन की सेटिंग्स में आ जाना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी डिस्प्ले, आपको ये सेटिंग को ओपन करना है। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है, यहाँ पर आपको नीचे आना है, एक सेटिंग मिलेगी नेविगेशन बार, आपको इसे ओपन करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सैमसंग फ़ोन की बैक बटन की सेटिंग्स देखने के लिए मिल जाएगी। आप देख सकते हैं ये बटन्स पर सेट है तो यहाँ पर मेरे बटन दिखाई दे रहे हैं, लेकिन अगर आप इस तरह से साइड से बैक करना चाहते हैं तो आपको नीचे सेटिंग मिलेगी स्वाइप गेस्चर्स, आपको इस पर सेट कर देना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे आ, कुछ ही सेकंड में यहाँ से बटन हट जाएंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं बटन यहाँ से हट गए हैं और आप इस तरह से साइड से बैक कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर और सेटिंग करना चाहते हैं तो आपको मोर सेटिंग्स पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप कौन सी साइड से बैक करना चाहते हैं वो आपको दिखाई देगा। आप नीचे से अगर यहाँ से बैक करना चाहते हैं तो इस तरह से कर सकते हैं, आपको यहाँ पर सेट करना होगा। अगर आप साइड से बैक करना चाहते हैं तो इस तरह से आप यहाँ पर ये वाली सेटिंग सेट कर सकते हैं। ज़्यादातर लोग यही वाला बैक बटन यूज़ करते हैं तो मैं यही रहने देता हूँ। अब यहाँ से हम बैक आते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर साइड से बैक हो रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। इस तरह से दोस्तों आप सैमसंग के फ़ोन में Back Button Settings कर सकते हैं। आपको दोबारा से यहाँ पर बटन लाना है तो आपको दोबारा से यहाँ पर डिस्प्ले सेटिंग में आना है, नेविगेशन बार सेटिंग में आना है और आपको इसे यहाँ पर बटन पर सेट कर देना है। अब बैक बटन आपको कहाँ पर चाहिए, राइट में या लेफ्ट में, वो सेटिंग आप यहाँ से कर सकते हैं। आप देखेंगे बटन यहाँ पर वापस आ गए हैं। इस तरह से दोस्तों आप सैमसंग के फ़ोन में Back Button Settings कर सकते हैं।